हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shri Ram classes में। और आज हम कक्षा दस की गणित का सातवीं प्रश्नावली है त्रिकोणमिति सर्वसमीकरण, उसका उदाहरण नंबर हम चार हल करेंगे, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, हर बार एग्जाम में पूछा जाता है। छः नंबर का सवाल इस प्रश्नावली में से बनता है, सातवीं प्रश्नावली में से। तो इस बार आपके सात पॉइंट एक ही हैं, सात पॉइंट दो आपके सिलेबस में से हट गई हैं। तो दो हज़ार इक्कीस के एग्ज़ाम के लिए केवल सात पॉइंट एक में से ही सवाल आएगा, चार सवाल आएंगे, उसमें से आपको दो करने हैं अथवा में आएंगे। तो ये हम उदाहरण नंबर चार कर रहे हैं आज। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको इसी तरीके के और वीडियो यहाँ पे मिल सकें। तो उदाहरण नंबर चार है, सिद्ध कीजिए under root one plus cos theta upon one minus cos theta बराबर cosec theta plus cot theta. तो हमें ये सिद्ध करना है। तो सिद्ध करने के लिए हम सबसे पहले इसमें एल एच एस लेंगे। तो सबसे पहले हम लेते हैं यहाँ पे L H S. L H S है हमारे यहाँ पे अंडर रूट, यानी कि बराबर से इधर की साइड में लेफ्ट हैंड साइड में जो है उसको हम एल एच एस लेंगे और उसी को एल एच एस कहते हैं। तो यह आएगा L H S one plus cos theta और अपॉन में आएगा वन माइनस कोस थीटा। तो यहाँ पे हमें क्या है कि अंडर रूट दिखाई दे रहा है। तो इस अंडर रूट को हटाने के लिए इस प्रकार के अपने सात पॉइंट एक प्रश्नावली में आ, कुल तीन सवाल हैं, उन सभी में अंडर रूट हटाने के लिए हम परिमेयकरण करते हैं, रैशनलाइजेशन करेंगे इसमें। तो परिमेयकरण करने के लिए हम क्या करते हैं, हर का संयुग्म में लेते हैं। हर यानी कि ये वन माइनस कोस थीटा संयुग्मी यानी कि इसके उल्टे चिन्ह वाला, यानी कि वन माइनस कोस थीटा है तो हम संयुग्मी लेंगे वन प्लस कोस थीटा और उसका अंश और हर में गुणा करेंगे। तो हम एक लाइन लिखेंगे यहाँ पे, हर का परिमेयकरण करने पर, हर का परिमेयकरण करने पर। इसके बाद में हम परिमेयकरण करने के लिए इस वन माइनस कोस थीटा का संयुग्मी यानी कि अंडर रूट में लिखेंगे, बड़े अंडर रूट में one plus cos theta upon one minus cos theta तो सेम ही लिखेंगे, इंटू करेंगे हम वन प्लस कोस थीटा को अंश और हर में। तो यहाँ लिखेंगे हम वन प्लस कोस थीटा और अपॉन में आएगा वन प्लस कोस थीटा। हमने अंश और हर में इस प्रकार से cos theta one plus cos theta को गुणा कर लिया। जब इनको हम एक ही अंडर रूट के नीचे गुणा करेंगे तो ये ऊपर तो एक सर्वसमिका के रूप में दोनों एक जैसी हैं, तो उसको हम एक स्क्वायर के रूप में लिख लेंगे। ये वन प्लस कोस थीटा और इधर भी वन प्लस कोस थीटा, तो ये बन जाएगा वन प्लस कोस थीटा का ऊपर आ जाएगा होल स्क्वायर। और नीचे ये जो है एक सूत्र बन रहा है यहाँ पे सर्वसमिकाएं A minus B into A plus B, ये एक सूत्र हम यहाँ पे लिख लेते हैं। आ, ए माइनस बी और ए प्लस बी ऐसा जब भी होता है तो उसको हम लिखते हैं A square minus B square. तो यहाँ पे ए तो है हमारा एक और बी है हमारे यहाँ पे कोस थीटा। तो इस एक और कोस थीटा से हम ए और बी का मान यहाँ पे लिखते हैं। तो इसका आंसर आएगा A square minus B square, यानी कि ए का मान एक आएगा, उसका स्क्वायर करेंगे माइनस बी का मान आएगा यहाँ पे कोस थीटा और उसका वापस स्क्वायर, तो वन माइनस कोस थीटा का स्क्वायर आ जाएगा, क्योंकि वन का स्क्वायर करेंगे तो ये वन ही आएगा। तो मैं डायरेक्ट यहाँ पे लिख रहा हूँ one minus cos square theta. फिर अगली स्टेप में इसको हम यहाँ पे जो one minus cos square theta आ रहा है इसको हम इस वाली सर्वसमिका की सहायता से, मैं यहाँ पे एक सर्वसमिका लिख लूँ उसकी सहायता से, सबसे पहली सर्वसमिका हमने हम पढ़ते हैं यहाँ पे sine square theta plus cos square theta बराबर होता है वन। तो इसी की सहायता से हम इसको one minus cos square theta बनाते हैं। तो इसको हम लिखेंगे साइन स्क्वायर थीटा बराबर one minus cos square theta, यानी कि ये जो one minus cos square theta है उसकी जगह पे हम लिखेंगे साइन स्क्वायर थीटा। तो यहाँ उसकी जगह पे आ जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, तो इसकी जगह पे हम लिख लेंगे साइन स्क्वायर थीटा। तो अंडर रूट आएगा वापस, ऊपर लगेगा वन प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर और अपॉन में आ जाएगा ये हमारा साइन स्क्वायर थीटा। हमने इसकी जगह पे साइन स्क्वायर थीटा लिखा है। अब ऐसा एक सूत्र होता है कि ए के ऊपर भी स्क्वायर हो और बी के ऊपर भी स्क्वायर हो तो हम इन दोनों को एक ही स्क्वायर के नीचे लिख सकते हैं, ऐसा करके, ऐसा करके हम यहाँ पे लिख सकते हैं A square upon B square बराबर ए अपॉन बी का होल स्क्वायर, ऐसा हम यहाँ पे लिख सकते हैं। तो ये ऊपर भी स्क्वायर है और ये यहाँ पे नीचे भी स्क्वायर है, तो हम इसको एक ही स्क्वायर के नीचे लिख लेंगे। तो अगली स्टेप में इसको हम लिखेंगे अंडर रूट, एक बड़ा कोष्टक लगाएंगे और अंदर लिखेंगे one plus cos theta upon में साइन थीटा और इसका पूरे का है जो यहाँ पे होल स्क्वायर। इससे क्या होगा दोस्तों, ये जो स्क्वायर है इससे ये अंडर रूट कट जाएगा, क्योंकि स्क्वायर से अंडर रूट कट जाता है। तो संख्या क्या बचेगी, संख्या बचेगी हमारे पास में वन प्लस कोस थीटा और अपॉन में बचेगा केवल हमारा साइन थीटा। अब हम इनको सेपरेट कर लेंगे, यानी कि एक के नीचे भी हम लिखेंगे साइन थीटा, बीच में आएगा प्लस, और कोस के नीचे भी लिखेंगे हम साइन थीटा। तो इसको इस प्रकार लिखेंगे वन अपॉन साइन थीटा, यानी कि वन बटा साइन, एक बटा साइन थीटा प्लस ऊपर है हमारा कोस थीटा और नीचे आ जाएगा हमारा वापस साइन थीटा। इस प्रकार हम जोड़ हो तो इसको हम अलग अलग लिख सकते हैं। तो वन अपॉन साइन थीटा जो होता है वो होता है हमारा कोसेक थीटा प्लस ये जो कोस बटा साइन है इसको हम लिखते हैं कोट थीटा। और देखो हमारे को यही जिसमें लाना था, ये cosec square cos cosec theta plus cot theta, ये हमारा आर एच एस लाना था। तो यही हमारा यहाँ पे आया आर एच एस। तो हम बराबर में लिखेंगे आर एच एस या यहाँ नीचे ही लिख लेंगे आर एच एस और एच पी एन की इतनी सिद्धम, हैंस प्रूव्ड इसको हम लिख सकते हैं।
तो आशा करता हूँ ये सवाल आपको समझ में आया होगा। अगर आप इसी तरीके के वीडियो चाहते हैं तो आप इस वीडियो के कमेंट में लिख सकते हैं। ये गणित का अपना पहला वीडियो है कक्षा दस का, तो मैं अब धीरे धीरे आपके लिए ये वीडियो बनाना शुरू कर रहा हूँ। अगर आपको अच्छा लगता है ये वीडियो तो कमेंट ज़रूर करें और अपने मित्रों के साथ शेयर करें, ताकि इसी तरीके के सवाल आपको आ, मैं आपके लिए रोज़ाना यहाँ पे वीडियो बनाकर बता सकूँ। जल्दी ही मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।